Welcome to all, स्वागत आप सभी का RS sir YouTube channel पे। और हम आ चुके हैं एक जबरदस्त वीडियो के साथ में, और वीडियो इतना जबरदस्त है कि आपकी सबसे ज्यादा जो अभी रिक्वेस्ट आ रही है जिस वीडियो के लिए वो है एक्सपेक्टेड कट ऑफ, चाहे वो व्हाट्सअप मैसेज पे हो, हेल्पलाइन नंबर पे हो, कि सर एक्सपेक्टेड कट ऑफ बता दीजिए ताकि हम आगे का प्लान अपना रेडी करें। तो ये ट्रस्ट, ये भरोसा आपका बरकरार रखेंगे और उसी पे काम करेंगे फुल प्रूफ प्लान के साथ में। एक पूरा कंप्लीट जो एनालिसिस हमने किया है उसके बेसिस पे जो कट ऑफ एक्सपेक्टेड है उस पे हम बात करने वाले हैं बेहतरीन लेवल पे। ये वीडियो सात से आठ मिनट का होगा, लेकिन ये पूरा वीडियो देखिएगा, हर एक डाउट आपका कट ऑफ के रिगार्डिंग में इसमें क्लियर करने वाला हूं। तो यहां पे देखिए एक्सपेक्टेड कट ऑफ, लेकिन चौंका देगी सबको, ये क्या है प्रोसेस, क्या चीजें एक्सपेक्टेड कट ऑफ में अलग हो सकती है, उन पे अपने यहाँ पे बात करते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले अगर मैं बात करूं यहाँ पे कुछ पॉइंट जो आपके साथ शेयर करना चाहूंगा, वो पॉइंट है कि जो Airforce का जो कट ऑफ है, एक्सपेक्टेड जो कट ऑफ है, उसको डिसाइड करने के लिए जो मेजर फैक्टर है वो क्या होते हैं। अगर मैं मेरे अकॉर्डिंग बात करूं तो उनमें मैंने दो फैक्टर यहां पे इंक्लूड किए हैं, एक पेपर का लेवल और दूसरा आपका नंबर ऑफ स्टूडेंट। एक बार मैं आपसे कमेंट चाहूंगा, यहीं से यहीं से एक बार वीडियो आप देख रहे हैं, नीचे कमेंट बॉक्स ओपन करिए और लिखिए क्या कि जो इस बार का जो पेपर का लेवल था, अगर मैं बात करूं फिजिक्स की, कुछ हद तक अगर मैं बात करूं मैथ्स की, तो पेपर का लेवल काफी अच्छा था। और यहां पे अगर अपन बात करें नंबर ऑफ स्टूडेंट की, तो लास्ट टाइम दो साल आपको एक्स्ट्रा एज क्राइटेरिया का बेनिफिट आपको दिया गया था, तो लास्ट टाइम नंबर ऑफ जो स्टूडेंट, नंबर ऑफ जो फॉर्म थे वो ज्यादा थे, लेकिन इस बार केवल और केवल जो एज क्राइटेरिया के बच्चे उन्होंने फॉर्म भरा है, तो इस बार नंबर ऑफ स्टूडेंट कम है। तो पेपर लेवल की अगर अपन बात करते हैं, पेपर लेवल फिजिक्स का काफी अच्छा था, और मैं यहां पे एक सबसे बड़ा फैक्टर जो इंक्लूड करने वाला हूं पेपर लेवल को लेकर, वो डिसाइड करता है आपका सेक्शनल कट ऑफ। लेकिन उससे पहले मैं कुछ आंकड़े आपको दिखाना चाहता हूं ताकि हर वो चीज आपकी क्लियर हो कि हाँ सर क्या जेन्युइन आपने यहां पे एनालिसिस किया है कट ऑफ का, वो क्या है। देखिए अगर लास्ट जो कट ऑफ थी आपकी एग्जाम की 2022 की, उसमें अगर साइंस सब्जेक्ट की बात करें, अगर एक्स ग्रुप की बात करें तो कट ऑफ था जो उन्होंने दिया 28 था टोटल कट ऑफ की बात करें, और अगर अदर देन साइंस की बात करें तो वो कट ऑफ था 34। ये लास्ट आपका जो एग्जाम था उसका जो कट ऑफ उन्होंने दिया रिजल्ट के टाइम वो था। अब अगर मैं बात करूं cut off, final cut off clear होना अलग चीज है, मैं क्लियर करूं आपको, और इसमें सबसे बड़ा खेल है वो फिजिक्स के पेपर का होने वाला है, जो उन्होंने गजब लेवल पे मेकअप करके, मतलब बच्चा क्वेश्चन आ रहा है लेकिन कर नहीं पा रहा है, और जो लैंग्वेज मेकअप था वो बहुत बड़े लेवल पे उन्होंने किया है। और यहां से मैं आपका कमेंट चाहूंगा, क्योंकि वो आप ही हैं जिन्होंने पेपर दिया है और वो आप ही क्लियर करेंगे, तो कमेंट में जरूर बताना फिजिक्स के पेपर को लेवल को लेके।
अगर मैं बात करूं लास्ट टाइम जो सेक्शनल कट ऑफ है, सेक्शनल कट ऑफ 8, 8 और 8 रखा गया था, लेकिन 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 आप मुझे एक चीज बताइए, यहां पे अगर सेक्शनल कट ऑफ की बात करें तो मान लो आपका टोटल जो नंबर है, टोटल स्कोर आपका 40 प्लस बन रहा है, लेकिन अगर मान लो मैं फिजिक्स की बात करूं तो आपके 6 नंबर बन रहे हैं, आपके 7 नंबर बन रहे हैं, तो क्या टोटल स्कोर आपका बनने के बाद भी आपका कट ऑफ में नाम आएगा? नहीं। तो यहां पे आपका फाइनल कट ऑफ में आपका नाम आना डिसाइड करता है कि आपने सेक्शनल कट ऑफ भी क्लियर किया या नहीं, यह बहुत जरूरी है। टोटल जो कट ऑफ है, जैसे 28 था आपके, उससे प्लस आ रहा है टोटल कट ऑफ में, लेकिन अगर अपन बात करें सेक्शनल कट ऑफ की, अगर वो आपकी क्लियर नहीं है तो आपका पेपर क्लियर नहीं माना जाएगा। लास्ट टाइम फिजिक्स, मैथ्स और इंग्लिश तीनों का सेक्शनल कट ऑफ 8-8 नंबर रखा गया था, लेकिन अगर मैं पेपर के लेवल की डिसाइड अगर बात करें तो लास्ट टाइम भी फिजिक्स का पेपर काफी अच्छा था और इस बार भी काफी अच्छा है। तो अगर अपन यहाँ पे बात करते हैं फिजिक्स के सेक्शनल कट ऑफ की, तो वही रखते हैं 8 नंबर, मैथ्स का भी वही रखते हैं, क्योंकि मैथ्स में एक दो शिफ्ट में छोड़ दें तो बाकी उसमें भी पेपर काफी अच्छा कैलकुलेटिव था। हाँ, इंग्लिश का पेपर है उसको अपन थोड़ा एवरेज ले सकते हैं लास्ट के कंपैरिजन में, तो यहां पर आपका सेक्शनल कट ऑफ है वो 8 के बजाय अपन यहां पे क्या रख सकते हैं, 9 मान सकते हैं कि एक नंबर यहां पे बढ़ जाए। मैं एक्सपेक्टेड कट ऑफ की बात कर रहा हूं सेक्शनल कट ऑफ में, ठीक है, ये नहीं कि मैंने ही फिक्स कर दिया यही रहने वाला है। लेकिन फिजिक्स और मैथ्स के अगर अपन कंपेरिजन की बात करें तो लास्ट टाइम भी आपका सेक्शनल कट ऑफ 8-8 नंबर रखा गया था, और अगर इस बार मान लो फिजिक्स या मैथ्स का सेक्शनल कट ऑफ 9 नंबर रखा जाता है तो ये बड़ी नाइंसाफी वाली बात होगी, क्योंकि पेपर का लेवल पिछली बार से भी अच्छा था, तो सेक्शनल कट ऑफ बढ़ना नहीं चाहिए अगर लास्ट के अपन कंपैरिजन की बात करें तो, ठीक है। अगर अपन यहां पे बात करें, आगे चलें, अगर सेक्शनल कट ऑफ जो फाइनल अपना कट ऑफ है वो कितना हो सकता है वाई ग्रुप के लिए, ये आपका था, यहां पे सेक्शनल कट ऑफ मैंने लिया है आपका एक्स ग्रुप का साइंस सब्जेक्ट का, और अगर मैं यहां पे बात करता हूं अदर देन साइंस की, हर एक चीज क्लियर करूंगा और वो आप ही कमेंट बॉक्स में एग्रीमेंट देंगे। लास्ट टाइम जो रागा सेक्शन था 15 नंबर आपका और इंग्लिश का 8 नंबर, तो इंग्लिश को तो अपन 8 ले ले या 9 ले ले, है ना, एक नंबर आपका जो मैंने कहा प्लस हो सकता है, क्योंकि पेपर इंग्लिश का उतना टफ नहीं था, लास्ट टाइम का जो पेपर था उससे भी अपन इजी कह सकते हैं इसको, तो 8 या 9, तो अपन इसको 9 रख लेते हैं यहाँ पे। लेकिन अगर मैं यहाँ पे बात कर रहा हूं रागा वाले सेक्शन में, रागा वाले सेक्शन में जो आपका कट ऑफ है वो मैं 14 भी कर सकता हूं और ये मान लो कि 15 भी कर सकता हूं। रीजन आपको देता हूं, जो रीजनिंग का पेपर था वो काफी अच्छा पेपर था, बात आपको इस पे थोड़ा काम करना, रीजनिंग का पेपर था वो पिछले पेपर के कंपैरिजन में अच्छा था, काफी अच्छे अच्छे क्वेश्चन थे उसमें जो बच्चे को घुमा रहे थे।
लेकिन अगर कंपैरिजन करें जीके वाले सेक्शन से तो वहां पे क्वेश्चन का जो लेवल था वो थोड़ा डाउन हो गया। तो अगर रागा में अगर रीजनिंग का पेपर ऊपर गया है ना, तो जीके का पेपर नीचे, तो अगर एवरेज माने तो या तो 15 की जगह 15 ही आ जाए, या अगर रीजनिंग को कंसिडर करें कि रीजनिंग का पेपर हमने अच्छा बना के दिया था तो फिर आपका वहां पे 14 नंबर हो सकता है। तो 14 या 15 आपका रागा वाले में, और इंग्लिश का 9 नंबर हो सकता है, अदरवाइज वो 8 रखे उनकी मर्जी है, ठीक है। तो ये चीज अपना आगे बढ़ते हैं। अब आता है मेन इस बार का साइंस और अदर देन साइंस का final cut off. Sectional cut off मैंने बताया, अब फाइनल कट ऑफ की बात करते हैं। फाइनल कट ऑफ जो मैं यहां पे डिसाइड करने वाला हूं, हमने ऑल इंडिया Live Test दिए, 3 टेस्ट दिए है ना, जिनमें हजारों बच्चों ने पेपर दिया। और अगर उन पेपर की अपन बात करें तो वहां पे जो एक्सपेक्टेड जो कट ऑफ आ रहा था वो आ रहा था 34, 35, 36 नंबर के आसपास। लेकिन उसमें क्या होता है कि जो बच्चा हमारे से रेगुलर पढ़ रहा होता है तो हमारे जो क्वेश्चन है उनके साथ वो फेमिलियर होता है, तो वहां पे उसका स्कोर अच्छा बन जाता है। लेकिन वही सवाल जब पेपर में जाके देखता है तो वो लैंग्वेज चेंज होती है, वहां पे बच्चे के क्वेश्चन गलत होने के चांसेस ज्यादा होते हैं, एग्जाम का प्रेशर भी होता है, उसको भी हमें मानना पड़ेगा। तो वो सारे फैक्टर अगर अपन यहाँ पे इंक्लूड करते हैं तो अगर मैं साइंस सब्जेक्ट की बात करूं तो साइंस सब्जेक्ट में अपन कट ऑफ लेके चल रहे हैं 31, और या तो इसमें आप प्लस टू कर लो, इतना मैं आपको गैप लेके चलूंगा क्योंकि वो डिसाइड करता है इस बार आपका जो पेपर लेवल है वो और आपका नॉर्मलाइजेशन वाला पार्ट है वो भी इंक्लूड इसमें हो जाता है, ठीक है। प्लस दो या माइनस दो, या तो प्लस दो यानी इकतीस और दो तैंतीस, लेकिन बहुत मुश्किल है, प्लस दो माइनस दो हो सकता है, इकतीस में से दो कर कम करेंगे तो उनतीस हो सकता है, क्योंकि लास्ट टाइम अट्ठाईस था, तो इस बार अपन इकतीस लेके चल रहे हैं। ये बात आपको डिसाइड यहां पर करनी होगी। क्यों? क्योंकि मैं आपको क्लियर करूं यहां पे अदर देन साइंस में, अदर देन साइंस में पिछली बार थर्टी फोर था, लास्ट टाइम थर्टी फोर था, और इस बार थोड़ा सा पेपर लेवल अगर अपन रीजनिंग को डिसाइड करते हैं तो वहां पे अपन ले लेते हैं थर्टी थ्री और वही प्लस माइनस का दो। तो अगर आपका पेपर, मैं यहां पे कहूं, अगर आपका टोटल कट ऑफ, अगर यहां पे आपका टोटल कट ऑफ इसमें उनतीस तीस नंबर आपका बन रहा है, उनतीस तीस क्योंकि माइनस दो अपन लेके चल रहे हैं, उनतीस तीस और इकतीस बन रहा है, ऊपर ऊपर बन रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। अगर रागा वाले में तैंतीस प्लस माइनस दो है ना, अगर अपने इकतीस बत्तीस तैंतीस के आसपास, मतलब आपका अदर देन साइंस में वाई ग्रुप में अगर बन रहा है ये वाला कट ऑफ आपका, तो आप इसको अपनी जो फेज टू की तैयारी है उसमें काम करना स्टार्ट कर दें बिल्कुल बेसिक से। क्योंकि मैं आपको फिर कह रहा हूं कि फेज टू के हमारे पास जो लास्ट टाइम हमने रिजल्ट दिया, एक एक बच्चे का डाटा कलेक्ट किया है, रिटर्न के बाद में जब बच्चा फेज टू में गया, कितने बच्चों ने मेडिकल में आउट किया गया, कितनों को फिजिकल में और कितनों को जीडी में आउट किया, कितने बच्चों को एसआरटी में आउट किया और कितने बच्चों ने फाइनल आपका जो ज्वाइनिंग आई और कितने बच्चे उनमें से स्टैंड बाय पे थे जब तक हमने उनसे रीच आउट किया बच्चों से, तब तक वो पूरा डिटेल लेके आऊंगा और वो आंकड़े चौंकाने वाले हैं। वो रिजल्ट अगर मान लो 100 बच्चों में से फाइनल ज्वाइनिंग अगर 25 परसेंट मानू मैं 30 परसेंट मानू तो वो चौंकाने वाले आंकड़े हैं कि बच्चा बाहर कहां पे हो रहा है। रिटर्न क्लियर करने के बाद बच्चा जीडी में बाहर कैसे हो गया, फेज टू में बाहर कैसे हो गया। तो इसके लिए जरूरी है कि आप हर वो चीज बेसिक से क्लियर करें। फेज टू के लिए हमारी टीम ने डेडिकेटेड, क्योंकि लास्ट टाइम हमारे 1100 प्लस सिलेक्शन हमने दिया, एक एक बच्चे की डिटेल हमने आपको दी और उसी डाटा को मैं लेके आऊंगा कि जिन बच्चों ने रिटर्न क्लियर किया उनमें कौन कौन बच्चा कहां कहां बाहर और फाइनल कितने बच्चों ने ज्वाइनिंग ली उनमें से, ठीक है, वो डाटा लेके आऊंगा मैं। 25 फरवरी को वो डाटा आपके सामने होगा और फेज टू का बैच 25 से, क्योंकि इस बार गारंटी यह है अपनी कि 100 में से 25 नहीं, सौ में से सौ बच्चों का सिलेक्शन दिलवाना है जिन्होंने रिटर्न क्लियर किया है, उनको फेज टू में बाहर नहीं होने देना है किसी भी कीमत पे। तो फेज टू का बैच आपका हम लाइव लेके आ रहे हैं आपका एक बजे पच्चीस जनवरी को, तो आपको लाइव जरूर आना है। और अगर मैं यहां पे बात करता हूं, अगर मैं बात करता हूं आपका नेक्स्ट जो आपका आने वाला एग्जाम है, Airforce का हो, नेवी का हो, आईसीजी का हो, और आईसीजी का पेपर आपके नजदीक में है, बहुत जल्दी आपका पेपर होने वाला है, Airforce का पेपर होने वाला है। और आपको पता है हमारा एक बैच में हम दो बैच लेके चलते हैं, यानी दो बार कंप्लीट कोर्स कराते हैं, तीसरी बार में आपका रिवीजन हो जाता है, मान के चलिए। तो वहां पर हम आठ फरवरी से बिल्कुल बेसिक से जीरो लेवल से आपका बैच स्टार्ट करने जा रहे हैं। आर्यावर्त जो बैच कोर्स है वो आपका एक बजे लाइव होगा। यहां पर मैं आपका छोटा सा कमेंट चाहूंगा, आप अपना फाइनल स्कोर ईमानदारी से अगर आप यहां तक वीडियो में आ चुके हैं तो मैं समझ रहा हूं किस लेवल पे कनेक्टेड है, आप अपना फाइनल स्कोर जरूर से कमेंट करें कमेंट बॉक्स में कितना आपका फाइनल स्कोर बन रहा है। उसमें आप एक दो नंबर आगे पीछे हो सकते हैं, लेकिन आपने अगर कैलकुलेट किया है तो जरूर कमेंट करिएगा। और फिर भी अगर आपको कोई डाउट है हमारे कोर्स से रिलेटेड, आप हमारे दिए गए हेल्पलाइन नंबर पे कॉल कर सकते हैं और अपना डाउट क्लियर कर सकते हैं। ये हमारा हेल्पलाइन नंबर है, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, नंबर सेव कर लीजिए और कॉल करके अपना डाउट क्लियर कर सकते हैं अगर आपको कोई डाउट है। लेकिन अपना फाइनल स्कोर कमेंट जरूर करके जाना और पेपर का लेवल मैंने आपको ऑलरेडी कमेंट करवा लिया है। मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।